नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं, एक्चुअली मेरा किचन में कुछ बनाने का मन कर रहा था, तो आज मैंने सोचा कि मैं कोई सैंडविच ही बना लेती हूँ जो आजकल बच्चे भी खा लेते हैं। तो मैंने फिर वेजिटेबल सैंडविच की तैयारी कर ली है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि वेजिटेबल सैंडविच कितना अच्छा होता है, वेजिटेबल सैंडविच विद मेयोनीज़। तो आप लोग ज़रूर बताना कि कैसा है। तो चलो लेट्स स्टार्ट।
तो सबसे पहले मैं ये वेजिटेबल्स, कैप्सिकम और ऑनियन और टमाटो, ये तीनों चीज़ें रखूँगी और इन्हें चॉप कर लूँगी। फिर मैं इसमें ऑनियन और कैप्सिकम अच्छे से बारीक चॉप करूँगी, जिससे कि ये खाने में और और देखने में भी बहुत सुंदर लगे। फिर मैं इनको चॉप कर लूँगी, ठीक है। चॉप करने के बाद फिर मैं इनको वापस से एक बाउल में कर लूँगी। बाउल में करने के बाद मैं इनको अच्छे से निकाल के उसमें से बढ़िया कर लूँगी। और उसके बाद जैसे ही मैं इनमें से इसको निकाल के इसमें फिर मैं इसमें मसाले ऐड करना स्टार्ट कर दूँगी। और आप देखना है आपके बच्चों को इतना पसंद आएगा कि वो बहुत अच्छे से खाएंगे। इसमें कैप्सिकम और ऑनियन के साथ मैं इसमें टमाटो भी ऐड करूँगी, क्योंकि टमाटो का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। वैसे आप हटा भी सकते हैं इसको, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें मैंने तो डाला था क्योंकि मेरे बच्चों को ये थोड़ा पसंद आया। उसके बाद मैंने अच्छे से टमाटर को कट कर लिया बिल्कुल बारीक बारीक, क्योंकि चॉपर में इतना अच्छे से हो नहीं पाता है, तो मैंने टमाटो को हाथ से चॉपर करा था, हाथ से कट किया था। तो जैसे ही ये कट कर लिया, फिर मैंने इसको ऐड कर लिया उसमें। उसके बाद फिर मैंने इसमें ऐड करना स्टार्ट करा सारे मसाले। और फिर मैंने इसमें सबसे पहले डाली मेयोनीज़। वो आप क्वांटिटी देखिए कि आपको कितनी डालनी है। मैंने इतनी डाली, लेकिन मुझे कम लगी थी। इसके थोड़ी देर बाद मैंने शायद और डालूँगी क्योंकि मुझे कम लगी। तो फिर मैंने ये अच्छे से इसमें ऐड कर ली है। उसके बाद मैंने इसमें मसाले डालने स्टार्ट करे। सबसे पहले मैंने इसमें ब्लैक पेपर डाली, काली मिर्चें काली मिर्चें अच्छे से मैंने ऐड करी। और उसके बाद फिर मैंने उसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाला। गरम मसाले का टेस्ट अच्छा लगता है। उसके बाद फिर मैंने इसमें काला नमक, याद रखना वाइट नमक से इतना टेस्ट नहीं आता है इसमें जितना काले नमक से आता है। ये इसका सीक्रेट है, काले नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर मैंने इन सबको ऐड करके अच्छे से इनको मिलाना स्टार्ट कर दिया। जब तक ये अच्छे से मिल ना जाए तो इसको मिलाते रहना है, क्योंकि अगर ये मिलेगा नहीं तो अच्छे से इसमें टेस्ट नहीं आएगा, ठीक है। इसके बाद जैसे ही ये अच्छे से मिक्स कर रही हूँ मैं तो फिर देखिए हो गया है ये मिक्स। इसके बाद मैंने इसमें मैंने बोला था कि और मेयोनीज़ डालनी पड़ेगी मुझे तो मैंने और मेयोनीज़ डाली है क्योंकि ये अच्छे से मैश नहीं हो पाया था। लेकिन अब देखिए कितना सुंदर लगेगा देखने में क्योंकि ये मिक्स वेजिटेबल्स हैं। आप इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हो, जैसे कि गाजर हो गई और बीट हो गई, बाकी भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन मेरे घर पे ये अवेलेबल था तो मैंने इसी से ही ट्राई करा। फिर मैंने इसके बाद ब्रेड रखनी स्टार्ट कर दी है। ब्रेड रख के फिर मैंने सॉस लगाया इन चारों ब्रेड्स पे, क्योंकि ब्रेड पे सॉस नहीं लगाएँगे तो टेस्ट नहीं आएगा। तो मैंने सबसे पहले ब्रेड पर सॉस लगा लिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये ऐसी एक डिश है जो आप सभी अपने घर में बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि सबके घर में ये अवेलेबल नहीं होता, ये सभी के घर में होता है, तो आप आराम से बना सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि आपके घर में नहीं है कि ऐसी कोई चीज़ है जो आप नहीं बना सकते हो। ये सभी चीज़ें सभी के घर में होती हैं और ये बच्चों को बहुत पसंद आता है क्योंकि आलू के तो नॉर्मली सभी खाते हैं। तो उसके बाद फिर मैंने ये ब्रेड पे इसका पेस्ट अच्छे से लगा लिया है। अच्छे से इसको मतलब सही से फैलाकर ठीक से लगा लीजिए। फिर मैंने दूसरा भी अच्छे से लगाया। उसके बाद मैं इनको अच्छे से तवे पर, आप देखना आपकी मर्ज़ी है कि आप बटर लगा के सेको या घी लगा के सेको, लेकिन मेरे घर में मैं हर चीज़ घी से ही, बटर मुझे इतना पसंद नहीं है जितना मुझे घी अच्छा लगता है, तो मैं घी में सेकती हूँ। मैंने ये अच्छे से पेस्ट लगाकर फिर मैंने इस पर चीज़ भी घिसा थोड़ा सा। चीज़ का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है बच्चों को, तो मैंने चीज़ भी लगाया इस पर अच्छे से इसको कस के। आप इस पर स्लाइस वाला चीज़ भी लगा सकते हो, लेकिन मैंने ये वाला ट्राई करा क्योंकि मैंने कभी ट्राई नहीं किया था। पहले मैंने वैसे स्लाइस वाला चीज़ ट्राई किया था, तो इस बार मैंने ये वाला चीज़ ट्राई किया, बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, आप भी ट्राई करना। और फिर मैंने इनको दूसरे वाले ब्रेड से अच्छे से ढक दिया है और अब मैं इनको सेकना स्टार्ट करूँगी। और देखिए मैं किस तरीके से इनको सेकती हूँ। तो मैंने ये तवा रख लिया है और तवे पर मैंने बोला था घी डालूँगी, क्योंकि मुझे बटर का टेस्ट इतना पसंद नहीं जितना घी का अच्छा लगता है। मैंने घी डालकर ये ब्रेड दोनों ही मैंने एक साथ रख दिए, क्योंकि तवा अच्छा बड़ा है तो मैंने दोनों ही ब्रेड रख दिए। और अब ऊपर से भी इस पर घी लगाऊँगी। घी लगाने के बाद अच्छे से वेट करूँगी इनके सिकने का कि ये अच्छे से सिके। अगर अच्छे से नहीं सिकेगा तो इसमें टेस्ट नहीं आएगा, ये कच्चा कच्चा लगेगा। क्रिस्पी होना चाहिए थोड़ा सा। और घी से सच में बहुत क्रिस्पी हो गया था, बहुत अच्छा लगा। तो मैं इनको अच्छे से सेकती रहूँगी और इसके बाद फिर मैंने इनको पलट दिया है। पलटने के बाद अच्छे से सेक रही हूँ इनको। और ये देखिए, एक बार और मैंने पलट दिया है। ये अच्छे से पलट दिया है और ये अच्छे से सिक चुके हैं अब दोनों साइड से। ये देखिए, ये दोनों साइड से अच्छे से सिक चुके हैं और अब मैं इनको प्लेट में सर्व करूँगी। और ये मैंने प्लेट ले ली है और मैं इनको प्लेट में रखूँगी। ठीक है, अब मैं इनकी कटिंग भी करूँगी क्योंकि कटिंग के बिना ये अच्छे नहीं लगेंगे देखने में भी और खाने में भी। तो मैंने इनकी कटिंग भी कर ली है। ए, ये देखिए, बहुत सुंदर है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा था और खाने में और भी टेस्टी लगेगा अगर आप ट्राई करेंगे तो। और फिर मैंने ये दूसरे वाला भी कट कर लिया। और हाँ, इसके साथ सॉस भी ज़रूर ट्राई करना क्योंकि सॉस के साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए, मैंने ये वाला भी कट कर लिया है और अब मैं इसके साथ ये सॉस रख के अच्छे से सर्व करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ज़रूर बताना आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी और प्लीज़ सब्सक्राइब। सो फ्रेंड्स, जब भी आप इसको खाओगे तो इस पर ओरिगेनो वाला ये मसाला, ये पिज़्ज़ा में यूज़ होता है, ये ज़रूर ट्राई करना, इससे बिल्कुल पिज़्ज़ा वाला टेस्ट भी आ जाता है। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Thank.